Hi everyone, आज के video लेक्चर में हम आगे प्रोसीड करेंगे और सॉल्व करेंगे Square पजल। इससे पहले हमने बात की थी ट्रायंगल और रेक्टेंगल पजल के बारे में, ठीक है। सो मेनली हमारा जो आइडिया है वो होता क्या है कि हम एक प्लेन पेपर लेते हैं, उसमें से कोई शेप निकाल देते हैं, ठीक है। तो आज के लेक्चर में क्या करेंगे, ये मैंने एक प्लेन पेपर लिया है और इसमें से मैंने एक Square पार्ट को हटा दिया है, ठीक है। फिर हम डिस्कस करते हैं वो सारे पॉसिबल वेज जिससे हम इस शेप को, यहाँ पे Square है, इस Square को इस फुटप्रिंट के अंदर क्या कर सकें, फिट कर सकें, ठीक है। तो वो सारे जो पॉसिबल एक्शन है उसका सेट बनाएंगे, ठीक है। और फिर ये डिस्कस करेंगे कि क्या वो सेट ऑफ एक्शन group बनाता है या नहीं बनाता है, ठीक है। तो आज हमने लिया है Square, ठीक है। तो इस Square को इस फुटप्रिंट के अंदर फिट करने के बहुत सारे तरीके हैं, ठीक है। नॉर्मल तरीका कौन सा है, मैं इसको एज it is रखूं इसको, यानी वन टू थ्री फोर, तो ये हमारी नॉर्मल पोजीशन है और इस पोजीशन को हम क्या कहते हैं, आइडेंटिटी पोजीशन, ठीक है। तो पहला तरीका हमारे पास क्या है, आइडेंटिटी पोजीशन, ठीक है। तो दूसरा तरीका क्या है, दूसरा तरीका है कि मैं इस Square को नाइन्टी डिग्री से रोटेट करूं, ठीक है, तो भी मेरा ये Square इस फुटप्रिंट के अंदर एकदम फिट बैठता है। तो दूसरा तरीका क्या है, rotate, rotate by what, R यहाँ पे क्या है, नाइन्टी डिग्री से, ठीक है। दूसरा क्या हो सकता है कि अगर मैं इसको एक और बार नाइन्टी डिग्री से घुमाऊं, यानी कि टोटल कितना, वन एटी डिग्री, तो दूसरा क्या, रोटेशन बाय वन एटी डिग्री, तो भी इसके अंदर फिट बैठता है और हमारे पास एक नया पैटर्न मिलता है थ्री फोर वन टू, जो कि पहले जैसा नहीं है, ठीक है। एक और तरीका क्या है कि इसको हम एक और बार क्या करें, रोटेट करें, ठीक है। सो रोटेटिंग बाय अब कितना हो गया, टू सेवेंटी डिग्रीज, ठीक है। एक और बार करते हैं, तो जब आप इसको एक और बार करते हो यानी थ्री सिक्सटी डिग्री से करते हो, तो हमारे पास फिर से कौन सी पोजीशन बन जाती है, आइडेंटिटी पोजीशन। तो हम उसको कंसिडर नहीं करेंगे, ठीक है, क्योंकि सेट के अंदर जो है हम दो सेम एलिमेंट को बार बार लिखते नहीं है, रिपीट नहीं करते, ठीक है। सो ये हमारे पास कुछ एक्शन आ गए जिससे हम इस Square को इस फुटप्रिंट के अंदर एकदम फिट बैठा सकते हैं। और कोई दूसरे, जैसे कि हमने ट्रायंगल और रेक्टेंगल के अंदर किया, क्या कर सकते हैं हम इसको फ्लिप कर सकते हैं, ठीक है। अब ये Square है और इसको फ्लिप करने के बहुत सारे तरीके हैं। पहला हमारा हॉरिजॉन्टल फ्लिप और वर्टिकल फ्लिप, ठीक है। तो ये अगर Square है तो मान लीजिए इसकी क्या है, ये हॉरिजॉन्टल एक्सिस है। तो हम इस Square को इस हॉरिजॉन्टल एक्सिस के अलोंग फ्लिप कर सकते हैं, यानी कि ये इसकी इस तरह से इसकी हॉरिजॉन्टल एक्सिस है और इसके अराउंड मैं इसको फ्लिप कर सकती हूँ। तो आप चाहे इस तरह से करिए या फिर इस तरह से करिए, सेम चीज़ आएगी, ठीक है। तो मैंने इसको हॉरिजॉन्टल एक्सिस के अलोंग क्या कर दिया, फ्लिप कर दिया और मेरे पास क्या निकला, फोर थ्री टू वन, जो कि पहले से अलग है, इन चार एक्शन से एकदम अलग है, ठीक है। तो और कौन सा एक्शन हुआ, हॉरिजॉन्टल फ्लिप, ठीक है। तो हॉरिजॉन्टल फ्लिप आप इसको फिलहाल जो है एफ वन नाम देख सकते हैं। और कौन से तरीके हैं, और तरीका है कि मैं इसको वर्टिकल फ्लिप दे सकती हूँ, यानी कि मेरी वर्टिकल एक्सिस है और वर्टिकल एक्सिस के अलोंग, यानी कि ये मेरी है वर्टिकल एक्सिस और इसके अलोंग मैं इसको अगर फ्लिप करूँ, यानी कि इस तरह से फ्लिप करूँ, तो मेरे पास क्या आया, टू वन फोर थ्री, और फिर से ये जो Square है इसके अंदर फिट बैठ गया। यानी कि एक और तरीका है जिसे हम कहेंगे वर्टिकल फ्लिप, नाम देते हैं इसको एफ टू, जो करने पर ये Square जो है इस फुट फुटप्रिंट के अंदर एकदम सही बैठता है। सो हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल फ्लिप तो हमने रेक्टेंगल के अंदर भी देखा था, लेकिन यहाँ पे एक और है, वो है डायगोनल फ्लिप, ठीक है। तो ये हमारा डायगोनल एक्सिस है और इस डायगोनल के अलोंग, यानी कि इस टू फोर के अलोंग, ठीक है, पहले इसको मैं नॉर्मल पोजीशन पे ले आती हूँ। सो इस वन थ्री के अलोंग भी अगर मैं इसको फ्लिप करूँ, यानी क्या कि इसको सेम रखूँ, वन और थ्री सेम रहेगा और टू और फोर चेंज हो जाएगा। वो कैसे, इस तरह से, ठीक है। सो वन और थ्री तो सेम रह गए, टू और फोर क्या हो गए, चेंज हो गया, टू इधर आ गया, फोर उधर चला गया। तो मेरे पास एक और तरीका क्या है कि मैं इसको डायगोनली, डायगोनली क्या करूं, फ्लिप करूं, तो दिस इज एफ थ्री. लेकिन इसका एक और डायगोनल है, कौन सा, ये वाला, ठीक है। तो इस डायगोनल के अलोंग भी आप इसको क्या कर सकते हो, फ्लिप कर सकते हो, यानी कि टू और फोर ये सेम रहेंगे और वन और थ्री इंटरचेंज हो जाएंगे, यानी कि मैं इसको उठा के थ्री को उठा के वन पे रखूंगी, ठीक है। सो टू और फोर सेम हो गए और थ्री और वन चेंज हो जाएंगे। तो ये मेरा क्या हुआ, डायगोनल, दूसरी वाली डायगोनल, और नाम देते हैं इसको एफ फोर। क्या और ऐसे तरीके हैं जिसको मैं इस पे अप्लाई करूं तो ये इसके अंदर फिट बैठे, ठीक है। ऐसे और कोई तरीके नहीं है, हमने सारे पॉसिबल तरीके आ, देख लिए हैं, ठीक है। अब इन सारे एक्शन को, ये एक्शन है, इनका एक सेट बनाते हैं और उसको नाम देती हूँ मैं डी फोर, ठीक है। So D four is what, एक है आइडेंटिटी पोजीशन, ठीक है। सो मैं इसको नाम देती हूँ ई, क्योंकि शायद ही अगर ये group बनाता है तो हम इसको जो है आइडेंटिटी एलिमेंट की तरह यूज कर सकें। तो ये मेरा आइडेंटिटी हुआ। दूसरा है रोटेशन, इसको आर वन, आर टू और आर थ्री नाम देते हैं। So R one, R two R three, ninety degree, one eighty, two seventy. Next is flip one यानी कि हॉरिजॉन्टल, फ्लिप टू यानी कि vertical, flip three along one diagonal और flip four along another diagonal, ठीक है। सो मेरे पास d4 के अंदर कितने एलिमेंट आ गए? आठ आ गए, ये चार और ये चार, ठीक है। अब यहाँ की खास बात क्या है कि जो पहले चार हैं, देखो आइडेंटिटी पोजीशन को आप ये भी कह सकते हो कि आप जीरो डिग्री से रोटेट कर रहे हो, यानी कि आप रोटेट ही नहीं कर रहे हो, ठीक है। तो ये पहले चार एलिमेंट जो है वो रोटेशन की वजह से आ रहे हैं और ये बाकी के फ्लिप की वजह से या फिर आप कह सकते हो रिफ्लेक्शन की वजह से आ रहे हैं। Same as in case of D three. D three के अंदर कितने एलिमेंट थे? सिक्स एलिमेंट थे और सिक्स में से तीन एलिमेंट जो है रोटेशन की वजह से और तीन रिफ्लेक्शन की वजह से। उसी तरह से d4 में चार रोटेशन की वजह से और चार रिफ्लेक्शन की वजह से आ रहे हैं, ठीक है। फिर से वही बात कि यहाँ पे अब बहुत सारे अल्फ़ाबेट हो गए, E, R one, R two, R three, F one, F two, F three, F four. और हम क्या चाहते हैं कि मैं इस सेट को जो है कम आ, कम अल्फ़ाबेट के रूप में लिखूं, ठीक है, यानी कि इनका रिलेशन। तो एक रिलेशन तो बहुत आसान सा है, कौन सा, कि देखिए अगर आर को मैं मानती हूँ रोटेशन बाय 90 डिग्री, ठीक है, तो आर Square, आर Square का मतलब क्या कि आर को दो बार करना, ये हो जाएगा रोटेशन बाय 180 डिग्री और आर थ्री हो जाएगा रोटेशन बाय 270, ठीक है। तो ये तो रिड्यूस हो गए मेरे R one, R two, R three किस में रिड्यूस हो गए, R, R square, R cube में, यानी कि सिर्फ आर के रूप में आ गया, ठीक है। अब बात आती है F one, F two, F three, F four के बारे में, ठीक है। और इन रिलेशन को समझने के लिए मुझे जाना पड़ेगा केले ग्राफ की तरफ, जो मैंने ऑलरेडी बनाया है, ठीक है, आपको एक्सप्लेन करते हैं। तो ये है इसका केले ग्राफ, ठीक है, बहुत आसान सा है। तो देखिए वन टू थ्री फोर, ये मेरी है आइडेंटिटी पोजीशन जिसको मैंने नाम दिया है ई, और अगर मैं इसको रोटेट करती हूँ तो मेरे पास आता है फोर वन टू थ्री, यानी कि आर, इसको नाम देंगे आर, इसको एक और बार रोटेट करेंगे यानी कि आर Square, ये आर Square है, कितना है three four one two, three four one two, ठीक है। एक और आर क्यूब कितना है two three four one, two three four one. तो ये चीज़ तो हमें क्लियर है, ठीक है। अब बात करते हैं फ्लिप्स के बारे में। तो देखिए यहाँ पे जो रेड कलर का एरो है ये आपको बताता है रोटेशन, ठीक है, और ये जो ब्लू कलर का एरो है ये आपको बताएगा फ्लिप, ठीक है। तो पहला फ्लिप कौन सा है, हॉरिजॉन्टल फ्लिप। तो अगर मैंने इसको हॉरिजॉन्टली फ्लिप किया तो क्या निकला, फोर थ्री टू वन। लेकिन इंटरेस्टिंग सी बात यह है कि देखिए अगर मैं इसको जो है वर्टिकल फ्लिप देती हूँ यानी कि इस तरह से, तो मेरे पास क्या निकल के आता है टू वन फोर थ्री, यानी कि ये वाला, ठीक है। तो ये मेरा एक्चुअली क्या है, जिसे हम नाम दे रहे थे एफ वन, ठीक है, ये हमारा है एफ टू यानी कि ये हॉरिजॉन्टल फ्लिप है, ये वर्टिकल फ्लिप है, और इन दोनों, ये दोनों कौन से है, डायगोनल। आप कौन सा भी नाम दे दीजिए, मान लीजिए एफ थ्री है और ये हमारा एफ फोर है। सो इंटरेस्टिंग बात ये है कि ये F one, F two, F three और एफ फोर, इसमें से अगर मैं इसको एफ मानूं तो इन तीनों को मैं जो है इस एफ और इस आर से निकाल सकती हूँ। एक बताती हूँ, बाकी आप समझ जाएंगे, ठीक है। तो बात करते हैं हम मान लीजिए एफ फोर की, ठीक है। सो एफ फोर कैसे निकाला जा सकता है, ये मेरी है आइडेंटिटी पोजीशन, ठीक है। और अगर मैं इसको एक बार रोटेट करती हूँ, यानी मैंने क्या किया, आर किया, फिर मैं इसको हॉरिजॉन्टल फ्लिप देती हूँ, यानी कि एफ देती हूँ, तो कितना आया थ्री टू वन फोर, कितना आ गया थ्री टू वन फोर। यानी क्या कि ये जो फ्लिप है एफ फोर मैंने कैसे जनरेट किया, पहले मैंने आर दिया, रोटेट किया और फिर फ्लिप किया। यानी कि मैं इस एफ फोर को किस तरह से लिख सकती हूँ, आर एफ के रूप में लिख दिया मैंने इसको, ठीक है। तो मेरे जो सेट था, सेट ऑफ एक्शन जो सेट बनाया था, इसमें से एफ फोर वाला जो अल्फ़ाबेट था वो निकल गया और उसकी जगह हम आर एफ लिख सकते हैं, यानी कि एफ फोर को आर और एफ की टर्म्स में लिख सकते हैं, ठीक है, ओके। उसी तरह से आप जो है एफ टू को भी लिख सकते हो। तो एफ टू को कैसे निकालेंगे, पहले आप अपना नॉर्मल पोजीशन लीजिए, उस पर दो बार आर अप्लाई कीजिए तो आर स्क्वायर आ जाएगा, और फिर मतलब दो बार रोटेट करने के बाद उसको फ्लिप कीजिए, हॉरिजॉन्टली फ्लिप, ठीक है। ये एरो का मतलब है हॉरिजॉन्टल फ्लिप, तो आपके पास आ जाएगा एफ टू। यानी क्या, पहले मैंने इसको रोटेट किया थ्रू 180 डिग्री और फिर मैंने इसको फ्लिप किया। सिमिलरली इसको आप कैसे निकाल सकते हो, इसको सॉरी एफ थ्री को कैसे निकाल सकते हो, पहले आप जो है आर क्यूब करो, यानी कि 270 से रोटेट करो और फिर उसको हॉरिजॉन्टल फ्लिप दो, तो ये कितना आ जाएगा आर क्यूब एफ, यानी कि वन फोर थ्री टू। इन फ्लिप्स को यानी कि एफ थ्री, एफ टू और एफ फोर को निकालने का दूसरा तरीका क्या है, आप ये साइकिल देख रहे हो, ठीक है। तो ये बड़ा आसान है, आप क्या कर सकते हो, पहले जो है इसको आप दीजिए हॉरिजॉन्टल फ्लिप यानी कि फोर थ्री टू वन, और फिर इसको जो है रोटेट करते जाइए क्लॉकवाइज में, ठीक है। सो नाइन्टी से मैंने रोटेट किया तो मेरे पास क्या आ गया वन फोर थ्री टू, यानी कि मेरे पास एफ थ्री आ गया। फिर एक और बार मैंने इसको नाइन्टी से किया यानी कि वन एटी से किया तो मेरे पास आ गया टू वन फोर थ्री, और फिर से किया तो मेरे पास आ गया थ्री टू वन फोर। यानी कि जो पहला वाला ये जो फ्लिप निकला है इसको कैसे कर सकते हैं, पहले फ्लिप और फिर रोटेट, यानी कि एफ आर, ठीक है। ये वाला कैसे निकाल सकते हैं, पहले फ्लिप और फिर दो बार रोटेट। इसको कैसे निकाल सकते हो, फ्लिप और एक दो तीन बार रोटेट, और फिर से करोगे तो वापस से उसी पोजीशन पे चले जाओगे, ठीक है। यानी कि हमारे पास जो नया सेट बना है वो रिड्यूस होके ये बन गया क्या, E R R square R cube, ठीक है। Obviously R to the power four यहाँ पे क्या आ रहा है, फिर से आइडेंटिटी आ रही है, इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। फिर है एफ, दूसरा एलिमेंट हमारे पास क्या है, आर एफ, फिर आर स्क्वायर एफ और आर क्यूब एफ।
ठीक है, तो ये हमारे पास ये चार फ्लिप हो गए और ये चार रोटेशन हो गए। ओके, यहाँ पे एक खास बात क्या कि जो फ्लिप है उसका अगर उसको आप जैसे ये फ्लिप है और इसको एक बार और परफॉर्म करोगे तो आप फिर से आइडेंटिटी पे आ जाओगे, यानी कि जो फ्लिप का ऑर्डर है वो कितना है, दो है, यानी कि एफ Square किसके बराबर आता है, ई के बराबर आता है। ठीक है, अब मेरे पास आ गया है ये सेट। ठीक है, और Hamesha Ki Tarah कि अब क्वेश्चन ये है कि क्या ये सेट group बनाता है या नहीं बनाता है। ठीक है, सो अगर आपने इक्विलैटरल ट्रायंगल की सिमेट्री देखी है तो आप ऑब्वियसली इस पार्ट को भी सॉल्व कर सकते हो। ये डेफिनेटली group बनाता है। पहली प्रॉपर्टी क्लोजर को ये सेटिस्फाई करता है, क्योंकि अगर आप इनमें से कोई भी दो एलिमेंट लेते हो, उनको ऑपरेट करते हो, ठीक है, मान लीजिए मैंने कोई भी दो एलिमेंट ले लिए, आर क्यूब और एफ ले लिए, ठीक है, तो एक मैंने 270 का रोटेशन लिया, तो पहले मैंने Square को 270 डिग्री से घुमाया, फिर मैंने उसको फ्लिप किया, ठीक है, तो ये जो चीज़ है ये इस सेट में बिलोंग करती है, यहाँ पे देखिए, ठीक है। ओके, एक और सवाल, मान लीजिए मैंने पहले फ्लिप किया और फिर मैंने इसको 270 से घुमाया, तो क्या आ गया एफ आर क्यूब, तो क्या ये चीज़ इसमें बिलोंग करती है? डेफिनेटली बिलोंग करती है। क्यों? क्योंकि देखिए एफ आर क्यूब किसके बराबर है, F R cube is equal to R F के बराबर है, ठीक है। So F R cube is equal to R F, तो ये एक्चुअली हमारा कौन सा फ्लिप है, ये हमारा चौथा वाला फ्लिप है, ठीक है, जो एफ आर क्यूब आई है वो हमारा फोर्थ फ्लिप है। सो सिंस आप यहाँ पे देख रहे हो F R cube is equal to R F, F R square is equal to R square F और F R is equal to R cube F, ये रिलेशन आप देख रहे हो, ठीक है। ये कहने का ये मतलब है कि पहले आप जो है रोटेट कीजिए, फ्लिप कीजिए, तो आपके पास ये पोजीशन आएगी, या फिर फ्लिप कीजिए और फिर तीन बार रोटेट कीजिए तो भी सेम पोजीशन आएगी, यानी कि दोनों बराबर हैं, ठीक है। सो अगेन ये चीज़ कहाँ पे बिलोंग कर रही है, यहाँ पे बिलोंग कर रही है। तो यहाँ पे आप कोई भी दो एलिमेंट लेंगे, ऑपरेट करेंगे, तो जो नया एलिमेंट आएगा वो हमेशा उसी सेट में बिलोंग करेगा, तो क्लोजर को भी ये सेटिस्फाई करता है। सेकेंड इज एसोसिएटिविटी, ये चीज़ हमने ऑलरेडी दो वीडियो में देख ली है, ठीक है। सो एसोसिएटिविटी सिंपल सी बात है, जैसे कि मान लीजिए आर, फिर आर Square और फिर एफ, तो चाहे आप पहले रोटेट कीजिए, फिर 180 से रोटेट कीजिए और फिर फ्लिप कीजिए, या फिर पहले आप रोटेट कीजिए और फिर 180 से और फ्लिप कीजिए, इन दोनों का आंसर हमेशा सेम आने वाला। ऑब्वियसली बात है, ये आप एक्शन कर रहे हो तो ये फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है।
Third is existence of identity. क्या इसमें आइडेंटिटी एग्जिस्ट करती है? बिल्कुल। कौन सी? हमारी जो नॉर्मल पोजीशन थी यानी कि वन टू थ्री फोर, तो वन टू थ्री फोर जो है एग्जिस्ट करती है। क्यों? क्योंकि अगर आप इस पे जो है कोई भी एक्शन लगाते हो, हमारा जो पोजीशन है वन टू थ्री फोर वाला, ये वाला पोजीशन है, इस पे अगर मैं रोटेशन लगाती हूँ तो मेरे पास जो रिजल्ट आता है ये एक्चुअली रोटेशन है। यानी क्या, ई मेरी आइडेंटिटी पोजीशन है और इसके बाद मैं रोटेशन लगाती हूँ तो मेरे पास रोटेशन आता है। या फिर ये मेरा रोटेशन वाली पोजीशन है और फिर मैं इस पे ई लगाती हूँ, ई लगाती हूँ मतलब कुछ ना करना, ठीक है। तो आइडेंटिटी पोजीशन को हमने पहले क्या नाम दिया था, डीएन, यानी डूइंग नथिंग, ठीक है। सो पहले मैंने रोटेट किया फिर कुछ भी नहीं किया, यानी कि आइडेंटिटी लगाई, तो हमारे पास फिर से क्या आएगा, पहले रोटेट किया फिर आइडेंटिटी किया तो हमारे पास फिर से रोटेशन आ गया, ठीक है। यानी कि हमारी आइडेंटिटी एक ऐसा एलिमेंट इसके अंदर एग्जिस्ट करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है एग्जिस्टेंस ऑफ इनवर्स, ठीक है। हर स्टेप का इसमें इनवर्स एग्जिस्ट करता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे हर स्टेप रिवर्सिबल है, ठीक है। यानी कि अगर मेरे पास मैंने इस पे रोटेशन लगाया है तो आप इसको वापस से घुमा भी सकते हो, ठीक है। ये इस गेम में जो है रिवर्स एक्शन करना पॉसिबल है, ठीक है। फिर से एग्जांपल दूंगी, आई रिपीट, जैसे कि हमने पिछले वाले video lecture में बात की थी, जो चेस का गेम होता है उसमें आपने एक बार जो एक्शन किया आप उस उस एक्शन को वापस से नहीं कर सकते, मतलब उसको रिवर्स नहीं कर सकते, ठीक है। लेकिन यहाँ पे क्या है कि अगर आपने रोटेट किया तो आप उसको रिवर्स उल्टा रोटेट भी कर सकते हो, ठीक है, ओके। तो यहाँ पे क्योंकि हर एक्शन रिवर्सिबल है तो हर एलिमेंट का इनवर्स एग्जिस्ट करता है। कुछ एलिमेंट के हम इनवर्सेस देखते हैं, ठीक है। जैसे मान लीजिए आर का इनवर्स क्या है, ठीक है। सो ये मेरा है आइडेंटिटी पोजीशन, ये मैंने रोटेट किया, तो अब मैं इस पे ऐसा कौन सा एक्शन लगाऊं कि ये जो है आइडेंटिटी यानी कि वन टू थ्री वाली पोजीशन पे आए, ठीक है। सो हमारे पास क्या क्या पॉसिबल है, मैं इसको फ्लिप कर सकती हूँ, इसको रोटेट कर सकती हूँ, ठीक है। तो अगर मैंने इसको एक बार रोटेट किया तो हमारी आइडेंटिटी पोजीशन नहीं आई, दूसरी बार रोटेट किया तो भी आइडेंटिटी पोजीशन नहीं आई, और तीसरी बार करने पर मेरे पास क्या आ गई, आइडेंटिटी पोजीशन आ गई। यानी कि आर का इनवर्स क्या है, आर क्यूब है, ठीक है। यानी कि अगर मैंने आर इनवर्स किया है, सॉरी अगर मैंने आर किया है तो इस आर को वापस से आइडेंटिटी पर लाने के लिए मुझे तीन बार रोटेट करना पड़ेगा। तो इस आर का इनवर्स क्या है, आर थ्री है। उसी तरह से आप चेक कर सकते हो कि आर Square का जो इनवर्स होता है वो आर Square खुद ही होता है, ठीक है, और आर क्यूब का जो इनवर्स होता है वो होता है आर, ठीक है।
ये जो है ना, ये बड़ी काम की चीज़ है मेरे लिए, ठीक है। क्यों? देखिए हमारे पास जो है एक सेट बन गया है और ये भी मेरे पास अभी काफ़ी बड़ा है। मैं इसको और छोटा करना चाहती हूँ, ठीक है, और छोटा इस तरह से करना चाहती हूँ कि मेरे पास है D four, D four is equal to, इससे पहले मैं इसको छोटा करूँ, यहाँ पे ये तीन एलिमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यहाँ पे आपने देखा है कि जो आर एफ है, आर एफ है ये बराबर होता है आपके एफ आर क्यूब के, ठीक है। जो हमारा आर Square एफ है ये बराबर है एफ आर Square के, जो हमारा आर क्यूब एफ है ये बराबर है एफ आर के, ठीक है। तो अगर आप इनको ध्यान से देखो तो ये हमारा आर है और आर क्यूब क्या है, इस आर का इनवर्स है, यानी कि इसकी जगह लिख सकती हूँ मैं आर इनवर्स। ये हमारा आर Square है और आर Square का इनवर्स क्या है, आर Square, यानी कि मैं इस आर Square की जगह लिख सकती हूँ आर Square का इनवर्स। ये हमारा आर क्यूब है, ठीक है, और ये हमारा क्या है, आर है, और आर क्या है, आर क्यूब का इनवर्स है। तो मैं ऐसा कह सकती हूँ कि ये d4 एक ऐसा group है जहाँ पे ये पूरा का पूरा आर और एफ से जनरेट होता है, सच दैट कि r to the power four is equal to identity, f to the power two is equal to identity, and, and what, and R F is equal to F R inverse, और हमारा ब्रैकेट क्लोज, ठीक है, क्योंकि आप इस कंडीशन से ये बाकी के दो भी निकाल सकते हो, ठीक है। सो हमारा जो रिप्रेजेंटेशन ऑफ group है d4 ये और भी छोटा हो गया है, ठीक है। सो d4 जिसे हम कहते हैं dihedral 4 group, ठीक है। सो डाई फोर group किसके बारे में बताता है, सिमेट्री ऑफ Square के बारे में बताता है। तो ये symmetry group है, ठीक है, जो किसके बराबर है, R and F such that R to the power four is equal to F to the power two is equal to identity and R F is equal to F R inverse. अब बात करते हैं इसके सब ग्रुप्स के बारे में, ठीक है। तो इसके सब ग्रुप्स की क्या-क्या पॉसिबिलिटी है, एक तो वो खुद और एक आइडेंटिटी, ठीक है। इसके अलावा क्या बन सकते हैं, तो आप यहाँ पे एक चीज़ देख रहे हो कि यहाँ पे एक साइकिल बन रहा है, ठीक है। So identity R, R square, R cube, ये एक सब group बना सकता है। कौन सा, Identity R, R square, R cube, ठीक है। तो ये एक साइक्लिक सब group है किसका, d4 का, ठीक है। लेकिन d4 साइक्लिक नहीं है क्योंकि d4 जो है दो एलिमेंट से जनरेट हो रहा है, आर और एफ से, लेकिन वो एक एलिमेंट से नहीं हो रहा है इसलिए वो साइक्लिक नहीं है, लेकिन उसका एक ऐसा सब group है जो साइक्लिक है, ठीक है। एच टू क्या हो सकता है, एच टू हम एक ऐसा बना सकते हैं कि एक आइडेंटिटी लेते हैं और एक फ्लिप लेते हैं, क्योंकि हर फ्लिप जो है वो सेल्फ इनवर्स होता है, ठीक है। तो अगर दोनों एलिमेंट सेल्फ इनवर्स है तो वो group डेफिनेटली बनाएगा, ठीक है। तो एक आइडेंटिटी और एक फ्लिप लेंगे, ठीक है। नेक्स्ट हो सकता है हमारा एच थ्री क्या हो सकता है, एक आइडेंटिटी और दूसरा वाला फ्लिप, और दूसरा वाला फ्लिप हम कैसे जनरेट कर सकते हैं, आर एफ से, ठीक है। ये सेल्फ इनवर्स है, ये भी सेल्फ इनवर्स है, दोनों को ऑपरेट करोगे तो उसी में बिलोंग करता है, ठीक है। आइडेंटिटी एग्जिस्ट करती है, इनवर्स एग्जिस्ट करता है, एसोसिएटिव डेफिनेटली है, ठीक है, और क्लोजर है, तो डेफिनेटली ये भी अपने आप में group है। नेक्स्ट क्या हो सकता है, एच फोर क्या हो सकता है, एक आइडेंटिटी और एक हमारा तीसरा फ्लिप, यानी कि आइडेंटिटी और आर Square एफ। पांचवा ऑब्वियसली हमारा नेक्स्ट फ्लिप, यानी कि एक आइडेंटिटी और एक आर क्यूब एफ, ठीक है। सो एक दो तीन चार, चार सब group तो हमारे फ्लिप से निकल आ गए, ठीक है, और एक हमारा रोटेशन आ गया। क्या इसके अलावा भी और कोई सब group हो सकता है? देखिए इसके अलावा और क्या हो सकता है, इसके अलावा एक और हो सकता है, ठीक है। हम यहाँ पे देखो आ, ये सेल्फ इनवर्स है, ये भी सेल्फ इनवर्स, ये भी सेल्फ इनवर्स, ये भी सेल्फ इनवर्स। क्या रोटेशन के केस में ऐसा एलिमेंट था जो सेल्फ इनवर्स था? डेफिनेटली आर Square, ठीक है। तो अगर मैं एक आइडेंटिटी लूँ और एक आर Square लूँ, क्योंकि आर Square का इनवर्स वो खुद है, आइडेंटिटी का इनवर्स वो खुद है, तो ये भी एक group बनाता है, ठीक है। तो एक हमारे पास एक और कौन सा आ गया, ई आर Square, ये भी क्या है, एक सब group है, ठीक है। और क्या पॉसिबिलिटीज हैं, कुछ ऑब्जर्वेशन करके आप एक और सब group बना सकते हो। आइडेंटिटी आर Square, ये जो है ये सेल्फ इनवर्स है, ठीक है। इसमें एक फ्लिप डाल दिया और एक एफ आर Square, ठीक है। सो ये भी क्या बनाता है, अपने आप में एक सब group बनाता है, ठीक है। ये चीज़ तो क्लियर है। आइडेंटिटी क्या है, self inverse, R square self inverse, F self inverse, और ये भी एक फ्लिप है, सारे सेल्फ इनवर्सेस हैं, तो इसमें कोई दिक्कत ही नहीं है। यानी कि यहाँ पे तो सारे सब group जो है सेल्फ इनवर्स से क्रिएट हो रहे हैं। एक और हम ऐसा बना सकते हैं, कौन सा, एक आइडेंटिटी, एक आर Square और एक फ्लिप लेंगे, और एक एफ आर ले लेते हैं, ये भी क्या है, ये भी सेल्फ इनवर्सेस हैं। ओके, सो क्या ये सब group है? देखिए सब group बनाने के लिए इसको अपने आप में group बनाना पड़ेगा, ठीक है। सो क्या ये क्लोजर प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई करता है? ठीक है, एक लेके चलते हैं आर Square और F R. So R square F R, ठीक है। आर Square एफ किसके बराबर होता है? एफ आर Square के बराबर। So F R square R, so ये आ गया एफ आर क्यूब। क्या एफ आर क्यूब इसमें है? नहीं है, ठीक है। देखते हैं एफ आर क्यूब जो है आर एफ के बराबर लिखा जा सकता है। क्या आर एफ इसमें है? नहीं है, लेकिन एफ आर है। लेकिन एक चीज़ आपको ध्यान में रखनी है कि आर एफ और एफ आर बराबर नहीं है। देखिए ये हमारा है आर एफ, आर एफ और ये हमारा है एफ आर, ठीक है। और आर एफ और एफ आर जो है बराबर नहीं है, तो यहाँ से एक और चीज़ क्लियर है कि ये group तो बनाता है लेकिन ये नॉन अबीलियन group है, ठीक है। इसका मतलब ये है कि ये सब group नहीं है, ठीक है। तो आप जब भी सब group चेक कर रहे हो तो उनकी क्लोजर प्रॉपर्टी ज़रूर चेक करना, ठीक है। तो इनकी भी क्लोजर प्रॉपर्टी ज़रूर चेक करना, इन पे तो कोई दिक्कत नहीं आएगी, इसमें आपको चेक करना पड़ेगा, ठीक है। लेकिन ये सब group है। ओके, सो हमें एक और देखना पड़ेगा, ठीक है। So H eight is equal to what, एक और है, एक है identity R square F R और, और एफ आर क्यूब, ठीक है। आप इसको चेक कीजिए कि सब group है, ठीक है। और H nine is equal to D four और H ten is equal to identity. तो ये इसके सारे पॉसिबल सब ग्रुप्स हैं, ठीक है। अब यहाँ पे एक पॉइंट रहता है, वो है केले टेबल का, ठीक है, केले टेबल का। सो आपको करना कुछ नहीं है, हमारे पास जो इतने एलिमेंट हैं E R R square R cube F R F R square F R cube, इसको एक साइड में लिखना है, इसको वर्टिकली लिखना है, मल्टीप्लाई करना है, ये वाली प्रॉपर्टीज लगानी है और टेबल देखना है, ठीक है। ऑब्वियसली क्योंकि ये group बनाता है तो आपके टेबल में ऐसा कोई भी एलिमेंट नहीं आएगा जो आउट ऑफ दिस सेट होगा, ठीक है। अबीलियन नहीं है तो सिमेट्री भी नहीं दिखाई देगी। तो ये सारी चीज़ें आप जो है केले टेबल में निकाल सकते हो, क्योंकि हमने केले टेबल ऑलरेडी डी थ्री के लिए किया है, तो आप इस चीज़ के लिए भी कर सकते हो। ओके, आप इसको एज अ होमवर्क कंसिडर कर सकते हो। ओके, सो ये था Square पजल। आई होप आप जो है d4 group को विजुअलाइज कर पाए हो। So D four group is nothing but, uh, symmetry group of square. Okay, हम ऐसे और भी group theory को विजुअलाइज करेंगे। So see you in the next video lecture.